बेसिकली हम आज जो बात करेंगे बेसिकली बहुत ज़्यादा पैनिक क्रिएट हो गया मार्केट के अंदर Cdsl और बीएसई दोनों के दोनों स्टॉक्स में भारी गिरावट है। आप देख सकते हो आज पाँच परसेंट की गिरावट दिखा रहा है ये Stock और कल भी लोअर सर्किट लगा था, आज भी लोअर सर्किट लगा है। तो बहुत सारे इन्वेस्टर्स पूछ रहे हैं कि सर क्या होगा, इसमें क्या करना चाहिए। तो बेसिकली ऐसा कुछ नहीं है, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। देखो यार, एक समय में इस कंपनी ने आपको अच्छे खासे रिटर्न्स बना के दिए हैं। आप एक मंथ में देखो इस कंपनी के रिटर्न्स देखो थर्टी नाइन परसेंट, छः महीने में देखो आपको वन सेवेंटी सेवन परसेंट का रिटर्न दिया है। तो मे बी थोड़ी सी small amount of profit booking है और बल्क में डेटा को बल्क में डील हो रही है प्रॉफिट बुकिंग के लिए। बहुत सारे इन्वेस्टर्स अपने प्रॉफिट बुक करें तो उसकी वजह से लोअर सर्किट लग रहा है। Stock क्या ख़राब है? तो नहीं, Stock लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा है, आपको अच्छे खासे मल्टी बैगर रिटर्न साबित करके देगा ये। और आप इसका अगर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखोगे तो आप ध्यान से देखो, आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न में अभी तक इसने ऑलमोस्ट आपका फोर हंड्रेड एटीन परसेंट चार सौ चार गुना कर दिया आपके पैसे को। तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो भाई इस कंपनी से कि आज अचानक से गिरने लग गया तो क्या आपके छोड़ के चले जाओगे? आपने ये फेज़ देखा इस कंपनी का क्या कंसोलिडेशन का फेज़ था, उसके बाद कंपनी ने अचानक से इतनी खतरनाक रैली क्रिएट करी। अब उस रैली में आपने देखा होगा न्यूज़ की वजह से भी रैली थी, या फिर फोर करोड़ डीमैट अकाउंट्स, सबसे पहला एक डिपॉजिटरी है जिसने चार करोड़ डीमैट अकाउंट खोले इंडिया में अभी तक। तो बेसिकली उस न्यूज़ की वजह से भी Stock बहुत ज़्यादा भागा। और इसकी सब्सिडरी जो है आपकी बीएसई वो भी अच्छी खासी उस पर चल रही है। देखें आप बीएसई में भी गिरावट है, अभी भी मार्केट में पाँच परसेंट की गिरावट बीएसई के अंदर भी है। अगर आप इसका सिर्फ पाँच दिन का भी डेटा अगर देखते हो तो देखो आप गिरावट है इस लेवल से, ये इस लेवल पे आ चुका है, इस इधर गया फिर बाउंस बैक करा, तो गिरावट है। बीएसई में भी गिरावट है। तो बेसिकली हम ये नहीं कह सकते कि क्या ये Stock ख़राब है। देखो यार, स्टॉक एक्सचेंज में किसी भी कंपनी को लिस्ट होना है, B S E N S E दो ही दो ही स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, डिपॉजिटरीज भी दो ही हैं, एन एस डी एल और C D S L. C D S L list हो रखी है, एन एस डी एल अभी लिस्ट नहीं हुई है। बी एस ई लिस्ट हो चुकी है, एन एस ई को अभी होना है। तो एक तौर पे ये बोल सकता हूँ अभी ये मोनोपोली इंजॉय कर रहे हैं अपना मार्केट के अंदर। तो आप क्या करो इसके अंदर? तो मेरा ये मानना है कि आप बेसिकली इसके अंदर लॉन्ग टर्म के लिए बने रहो। जब एन एस ई लिस्ट हो तब आप बी एस ई में थोड़ा अपना स्टेक कम करना, और जब एन एस डी एल लिस्ट हो तो अपना कुछ प्रॉफिट एन एस डी एल में भी डाल देना, क्योंकि ये मोनोपोली इंजॉय करते हैं। इंडिया में सिर्फ दो ही डिपॉजिटरीज हैं आपका एन एस डी एल और C D S L. N S D L आपका अभी लिस्ट नहीं है, Cdsl लिस्ट है। लॉन्ग टर्म में एक कंपनी बहुत ही अच्छी है, तो आप ध्यान रखो ओवर द लॉन्ग टर्म. मैं शॉर्ट टर्म की बात नहीं कर रहा, आपके अपनी पोजीशन कैंसिल आउट कर दोगे नहीं, प्रॉफिट्स भी आपके बने रहेंगे, आप टेंशन मत लो उस चीज़ के लिए। सिर्फ दस परसेंट गिरावट के लिए आप डर रहे हो यार, चार सौ परसेंट कंपनी ने आपको बना के दे दिया है, आप वो क्यों नहीं देख रहे हो? तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। डरने की कोई ज़रूरत नहीं है Cdsl में, आप बने रहें लॉन्ग टर्म के लिए। Tata bye bye.